YouTube app पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
नमस्कार, DESH KI AWAAZ में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ कमल कौशिक। आज एक ऐसे मुद्दे की हम बात करने जा रहे हैं जो एक अभियान था, एक अभियान है, लेकिन आगे क्या इसे अभियान रहना चाहिए, इस पर सवालिया निशान लग चुका है। जी हां, हम बात करें MeToo अभियान की। वैसे तो हमारा संविधान महिलाओं को बहुत से सुरक्षा देता है, बहुत से ताकत देता है, लेकिन MeToo अभियान को एक अलग ही ताकत माना गया। लेकिन अब इसके नेगेटिव फैक्टर यानी कि नकारात्मक चीजें भी निकलकर सामने आने लगी हैं। दरअसल जेनपैक्ट कंपनी के assistant vice president Swaroop Raj ने अपने आवास पर फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। मौके से पुलिस को एक सुसाइड नोट भी बरामद हुआ। बताया गया कि कुछ दिन पहले ही स्वरूप राज पर यौन उत्पीड़न के आरोप लगने के बाद कंपनी ने उन्हें निलंबित कर दिया था, सस्पेंड किया था। स्वरूप राज ने पत्नी कृति के नाम लिखे सुसाइड नोट में ये लिखा कि वो उनसे बहुत प्यार करते हैं, उन पर झूठे यौन उत्पीड़न के आरोप लगाए गए, उन्हें ऑफिस की ही लड़कियों ने झूठा फंसाया। यदि जांच में उनका निर्दोष भी उन्हें पाया जाता है, घोषित किया जाता है, फिर भी आरोप लगने की वजह से लोग उनको शक की निगाह से देखेंगे। इस तरह वो कैसे दोबारा कंपनी में जाएंगे। आपको यह भी बता दें कि स्वरूप राज यौन उत्पीड़न का आरोप उन पर लगने पर कंपनी ने उनको जांच पूरी होने तक निलंबित कर दिया था और MeToo अभियान के तहत ये आरोप लगाए गए, ये बात निकलकर भी सामने आई थी। और ये जो सुसाइड नोट लिखा गया है उसमें बहुत सी बातें ऐसी थी जिसको देखकर ऐसा लगता है कि वाकई में उन्हें झूठा फंसाया गया, उनकी बदनामी सी हुई है। हालांकि ये भी एक जांच का विषय है, लेकिन इसी मसले को लेकर कई सवाल हमारे सामने खड़े हो जाते हैं जिनके जवाब तलाशना आज बेहद जरूरी हो गया है। इसलिए आपके बीच आज हम ये मुद्दा लेकर आए हैं MeToo अभियान को लेकर। ये भी आपको मालूम है कि MeToo अभियान के तहत महिलाओं को एक तरह से सुरक्षा भी मिली है, हम उसे कतई नजरअंदाज नहीं कर सकते। अमेरिका से चला हुआ MeToo अभियान जब भारत आया तो कई तरीके से इसका विश्लेषण हुआ। कई लोग इसे अच्छा मानते नजर आए तो कईयों ने कहा कि ये कतई भारत के लिए ठीक बात नहीं है। लेकिन जब महिलाएं खासा उत्साहित होकर सामने आई, उनको लगा कि उन्होंने जो भी सहा है दर्द वो नहीं सहना चाहिए था और जिसने भी उनके साथ छेड़खानी की उनको सबक सिखाना चाहिए था, तो MeToo अभियान के तहत ये किया गया। तो ये सवाल हमारे सामने है। राय हम आपकी जानना चाहेंगे आज के सवालों में, MeToo की ताकत का क्या गलत इस्तेमाल किया जा रहा है?
स्वरूप राज की मौत का जिम्मेदार क्या MeToo अभियान है, ये हम कह सकते हैं क्या? MeToo से महिलाओं के प्रति नजरिया कितना बदल चुका है? क्या वाकई में महिलाओं को छेड़खानी के तरीके से देखने वाले लोगों की नजरें अब नीचे झुक गई हैं? MeToo से क्या महिलाओं को सुरक्षा मिल पाई है? MeToo को लेकर राय आपकी हम जानना चाहते हैं कि आप क्या सोचते हैं, इस MeToo अभियान से कितना फायदा पहुंचा है महिलाओं को? क्या MeToo की आड़ में बदनाम करने की कोई साजिश भी रची जा रही है? हम सभी को ये कहना चाहते हैं कि तमाम जो महिलाएं हैं उनके लिए ये सवाल नहीं है, लेकिन कुछ एक जरूर शक के दायरे में होते हैं। समाज में सभी तरीके के इंसान हैं, उनको लेकर आज ये सवाल उठाना बेहद जरूरी है, क्योंकि एक शख्स ने फांसी लगाकर अपनी जान दे दी। नंदन इलाहाबाद से पहले दर्शक फोन लाइन पर। नंदन जी, आपकी राय क्या है?
ये तो बहुत दुखद विषय है कि एक व्यक्ति ने फांसी लगा ली, ये सर केवल जो कोर्ट में आरोप सिद्ध नहीं हुए उसके नाम पर ये तो एक अभियान का मतलब गलत दिशा देने का गलत दिशा हो गई इसकी। वैसे भी कई लोगों ने कहा है, कई थानों की रिपोर्ट है महिला थानों की कि 70% जो रेप के मामले में फर्जी होते हैं। <clears throat> MeToo अभियान के तहत कई लोगों ने बीजेपी के मंत्री अकबर जो हैं उन पर भी आरोप लगाया था, उनका तो इस्तीफा होगा, पर एनडीटीवी की कादम्बिनी शर्मा और नगमा सैन ने भी बलात्कार का आरोप लगाया था अकबर खान पर 3 साल पहले सुप्रीम कोर्ट ने रद्द कर दिया था। तो इस तरह बहुत केस हैं, लेकिन ये नहीं कहा जा सकता कि सारी जो मतलब केस इसमें फर्जी होंगे, सच भी हो सकते हैं, झूठ भी हो सकते हैं, लेकिन ज्यादातर आजकल 70% से 80% केस बलात्कार के फर्जी साबित हो रहे हैं।
बिल्कुल, आपने कहा कि एक गलत दिशा में जा रहा है MeToo अभियान। बहुत बहुत धन्यवाद नंदन, आपने जानकारी दी है अपनी भी और बताया भी है कि इसका गलत इस्तेमाल कई जगह हो रहा है। हालांकि इसे पूरे तरीके से खारिज नहीं किया जा सकता। MeToo अभियान एक अच्छा अभियान भी माना गया है, लेकिन अब जो इसके नकारात्मक चीज़ें निकलकर सामने आ रही है, एक शख्स अपनी पत्नी को पत्र लिखते हैं और बताते हैं कि मैं शायद निर्दोष भी साबित हो जाऊं, लेकिन समाज के सामने किस तरह से जाऊंगा, क्योंकि आरोप उन पर लग चुके हैं, सभी उनको गलत नज़रिए से देखते हैं अब, और ऑफिस में जाते हैं तब भी उनसे कई तरह के सवाल होते थे और ऑफिस वालों ने उन्होंने सस्पेंड भी कर दिया स्वरूप राज को, जो कि आज इस दुनिया में नहीं है। और देखिए उस परिवार पर किस तरह की बीत रही होगी, उस पत्नी पर जिसका रो रो कर बुरा हाल है। और हालांकि उनको अपने पति पर पूरा भरोसा था, लेकिन उसके बावजूद समाज को देखकर उन्होंने आगे फैसला किया कि वो नहीं जीना चाहते हैं। तो क्या ये MeToo अभियान के साइड इफ़ेक्ट्स हैं? क्या इन्हें हम कह सकते हैं कि MeToo से महिलाओं को जो सुरक्षा मिलने की बात कही गई वो खोखले दावे हैं? क्या वाकई में महिलाओं को ऐसा लगा है कि उनको अब एक ताकत मिली है?
ये भी देखा गया है कि जो आज भी महिलाएं गरीब तबके से है या मिडिल क्लास है, वो आज भी MeToo अभियान का कोई ज़्यादा इस्तेमाल नहीं कर रही। ये हाई प्रोफाइल लोग ही कर रहे हैं और हाई प्रोफाइल जो लोग दफ्तर में काम करते हैं उन पर ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है, वहाँ से शुरुआत हुई है। ये भी एक कड़वी सच्चाई है कि जो बाकी लोग हैं सोशल मीडिया पर बेशक एक्टिव भी रहते हैं, लेकिन आज भी उन्हें लगता है कि ऐसा नहीं करना चाहिए। और कानून भी ताकत देता है महिलाओं को। 2012 के बाद भी जब निर्भया कांड सामने आया था और उसके बाद भी कानून में संशोधन किया गया है, ताकतें बहुत महिलाओं को दी गई, लड़कियों को दी गई है। यानी कि अगर आप 10 सेकंड या 14 सेकंड तक घूरते भी हैं तो तब भी सज़ा का प्रावधान है किसी लड़की को आप देखते हैं गलत नज़र से। उसके बावजूद भी क्या MeToo अभियान ज़रूरी था हमारे देश में? क्या ये MeToo अभियान बड़े स्तर पर हमें चलाना चाहिए था? और ये भी आपको बता दें कि MeToo अभियान के तहत केंद्रीय मंत्री रहे MJ Akbar की कुर्सी भी गई। एनडीए में कहते थे कि जो इस्तीफे हैं वो नहीं होते हैं, कोई परंपरा ऐसी नहीं, कोई चलन ऐसा नहीं है, लेकिन उस चलन को एक हद तक बदला गया MeToo अभियान के द्वारा ही। MeToo अभियान के तहत कई लोगों ने, कई महिलाओं ने ये आरोप लगाए थे MJ Akbar पर कि उन्होंने छेड़छाड़ की थी जब वो दफ्तर में काम करते थे, एक पत्रकार थे। 20 के करीब ऐसी महिलाएं थी जिन्होंने ये आरोप लगाए थे। उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद मामला ज़्यादा आगे बढ़ा, विपक्ष का दबाव हुआ, लोगों ने सवाल खड़े किए, आखिरकार MJ Akbar को अपना इस्तीफा देना पड़ा। इसके अलावा बॉलीवुड में भी इसका असर देखने को मिला, वहां भी कई फिल्में बंद हुई हैं। इसके अलावा एक प्रोडक्शन तक वहां पर बिखर गया, बंद करना पड़ा। जो सीजन आगे सेक्रेड गेम्स का आने वाला था वो भी लटक गया अधर में। तो इस तरह की कई बातें निकलकर सामने आई और जो एक्टर थे कई, उनके करियर पर भी खासा असर पड़ा है। कई लोग बेरोजगार तक हुए हैं क्योंकि उन्हें सस्पेंड कर दिया जाता था। अभी भी कर रहे हैं कई कंपनियां, क्योंकि वो नहीं चाहते कि जो महिलाओं की सुरक्षा में कदम नहीं बढ़ा सकते, बल्कि महिलाओं की सुरक्षा ना करके असुरक्षा का माहौल पैदा करते हैं, तो ऐसे लोगों को दफ्तर में नहीं आना चाहिए। ये सब MeToo अभियान के तहत ही हुआ है। पॉजिटिव फैक्टर्स भी हैं, नेगेटिव फैक्टर्स भी हैं। आज नेगेटिव फैक्टर्स की हम बात कर रहे हैं और ये ज़रूरी भी हो जाता है हर एक मुद्दा इस तरह का उठाना। MeToo अभियान आपको ये भी जानकारी दे दें कि अमेरिका से शुरू हुआ था, कई देशों तक इसका प्रभाव हुआ। भारत में भी MeToo अभियान चलाया गया। हाई प्रोफाइल दफ्तरों में काम करने वाले हाई प्रोफाइल लोगों ने इसे इस्तेमाल किया। धीरे धीरे जो आम महिला है उनको भी समझ में आया कि MeToo से कितनी ज़्यादा ताकत उन्हें मिल सकती है। कानून ये कहता है कि किसी भी वक्त, किसी भी समय या किसी पिछले समय के दौरान भी अगर किसी भी महिला लड़के से घटना कोई होती है उत्पीड़न की या छेड़छाड़ होती है तो वो कानून के तहत कोई भी मुकदमा दर्ज करा सकते हैं। लेकिन इसमें थोड़ा बहुत सवाल के घेरों में, शक के घेरे में वो मामला आ जाता है। कहा यह जाता है कि किस मंशा से अब ये मामला उठाया गया। और MeToo में क्या होता है, इसमें आपको कोई बाध्य नहीं होते हैं, सीधे आप यहाँ पर सोशल मीडिया के ज़रिए अपनी बातों को रख सकते हैं लोगों के सामने। और ये भी देखा जाता है कि कई जो महिलाएं हैं उनकी मजबूरी भी हो जाती है, वो महिलाएं अपनी बातों को सामने नहीं रख पाती हैं।
और उन्हें अगर किसी को बताना भी होता है तो वो भी भरोसा नहीं कर पाते, वो भी कहते हैं कि आप चुप रहिए, इसमें ही आपकी बेहतरी है। तो एक नज़रिए से उधर देखें महिलाओं लड़कियों को, तो उनके लिए भी ये ज़रूरी था MeToo अभियान, क्योंकि या तो उनके घर वाले या दफ्तर में भी कोई उन्हें चुप करा देता था और कहता था कि आपकी ही बदनामी होगी, दूसरे शख्स पर इसका कोई भी असर नहीं होगा और वो अपनी ताकत का इस्तेमाल कर आपको ज़रूर चुप करा सकता है। लेकिन MeToo अभियान में क्या हुआ सभी के सामने आया और एक बड़े मंत्री की भी कुर्सी गई, जो बड़े बड़े पत्रकार हैं उनकी भी यहाँ पर साख दाव पर लगी। उसके बाद उन्हें भी अपने पद से इस्तीफा देना पड़ा। बड़े बड़े अखबार हैं उनके संपादक तक पर भी MeToo अभियान का असर हुआ और उनको भी अपने संस्थान से इस्तीफा देना पड़ा था। यानी कि पत्रकार वर्ग की बात कर ले या राजनीतिक वर्ग की बात करें लोगों की, या फिर बॉलीवुड की बात कर ले, या फिर कमर्शियल जो करते हैं एक्टर उनकी बात कर ले, मॉडल की बात कर ले, सभी जगह इसका असर हुआ है। तो ये जो सवाल आपके सामने है, इस पर अपनी राय आप दे सकते हैं कि आप MeToo की आड़ में बदनाम करने की साजिश है। ये नोएडा का मामला है। वहाँ पर राज स्वरूप नाम का एक शख्स जो कि एक कंपनी में काम करता था और एक अच्छे पद पर भी था, उसके बाद वहाँ दफ्तर में काम कर रही कुछ लड़कियों ने ही उन पर आरोप लगाए और दफ्तर ने इसे गंभीरता से लिया। उसके बाद ऑफिस से राज स्वरूप को कहा गया कि आप जब तक जांच नहीं होती इस मामले की तब तक ऑफिस ना आए, आपको सस्पेंड कर दिया जाता है। उसके बाद कई सवाल उनसे पूछे गए, जिन सवालों के जवाब शायद राज स्वरूप भी नहीं दे पाए या थक गए दे देकर। अपनी जो बेकसूर की एक छवि थी वो सामने ला लाकर भी वो काफ़ी तंग आ चुके थे। आखिरकार उन्होंने एक सुसाइड नोट लिखा अपनी पत्नी के नाम और उसके बाद फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। अब इस मामले के बाद ही ये सवाल उठ खड़े हुए हैं जिस पर आपकी राय हम जानना चाहते हैं। लगातार टीवी स्क्रीन पर ये सवाल भी आप देख सकते हैं और सवाल देखने के बाद टीवी स्क्रीन पर जितने भी नंबर फ्लैश हो रहे हैं डायल कीजिए और सीधे अपने जवाब हम तक पहुंचा सकते हैं, क्योंकि MeToo अभियान एक क्रांति की तरह आया था भारत में। हालांकि बीच में ज़रूर ये थोड़ा ठंडे बस्ते में गया और फिर से ये मामला जब सामने आया तो सामने आने के बाद अब सवाल ये है कि क्या अब इसके सकारात्मक की जगह नकारात्मक पहलू ही सामने आ रहे हैं। अगर इसी तरह होता रहा तो लोग क्या इतने बड़े बड़े कदम उठाने लग जाएंगे। अब जिन लड़कियों ने इन पर आरोप लगाया था, हो सकता है कि वो ठीक भी हों, वो सही भी हों, लेकिन जांच एक बड़ी हो सकती है इस मामले में और कानून अपना काम कर सकता है। सोशल मीडिया पे या सबके सामने इस तरह की बातें ना लाकर तब भी कानून तक आप जा सकते हैं। हालांकि आरोपी की जो पहचान है वो छिपाई नहीं जा सकती, आरोपी को ज़रूर सामने लाया जा सकता है, बल्कि जो पीड़िता है उसको तमाम तरह की जो सुरक्षा है वो मुहैया भी करवाई जाती है। तो कानून का सहारा भी उनके द्वारा लिया जा सकता है जो उत्पीड़न का शिकार हुई हो।
लेकिन MeToo अभियान एक अलग तरीके का अभियान था और इसमें देखा भी गया कि जो अमेरिका से शुरुआत हुई थी इसकी, वहाँ पश्चिमी देशों में भी इसका असर हुआ। धीरे धीरे एशिया की तरफ आया ये MeToo अभियान और आज ये भारत में पूरी तरह से पैर पसार चुका है और कई महिलाओं ने इसका सहारा लेकर अपने आप में एक न्याय भी किया है, अपने आप से भी, और लोगों को भी प्रेरित किया है कि आप भी इस तरह का कदम उठा सकते हैं। इसलिए MeToo अभियान चलाया भी गया। कईयों ने समर्थन भी किया, यहाँ तक कि महिला बाल विकास मंत्रालय ने भी इसका समर्थन किया और मेनका गांधी जो कि केंद्रीय मंत्री हैं, उन्होंने भी सराहना की है। उन्होंने भी कहा था कि इससे एक ताकत, एक शक्ति मिली है नारी को और नारी शक्ति के रूप में MeToo अभियान को आगे बढ़ाते रहना चाहिए। तो इसी को लेकर जो है ये सवाल आज उठे हैं कि क्या जो ताकत मिली थी महिलाओं को उसका गलत इस्तेमाल तो नहीं हो रहा? MeToo से क्या वाकई में महिलाओं को शक्ति मिली है, ताकत मिली है? MeToo को लेकर आपके सामने कोई ऐसी घटना आई हो जिसको लेकर आपको लगता है कि वो गलत मंशा से रखा गया सामने इस अभियान के जरिए, जो #MeToo किया जाता है, और पिछले दिनों आपने इसको लेकर बवाल भी देखा होगा और बवाल इतना मचा था कि उसके बाद केंद्रीय मंत्री एमजे अकबर को भी अपनी कुर्सी छोड़नी पड़ी थी, दबाव ज़्यादा हो गया था। आलोकनाथ जो कि मशहूर एक्टर हैं, उन पर भी रेप के आरोप लगे थे और उसके बाद MeToo अभियान के तहत ये बातें सामने आई थी। हालांकि उनकी पत्नी उनके साथ थी, लेकिन फिर भी उनकी भी छवि खराब हुई थी। अमरजीत हैं जिनसे दर्शक फोन लाइन पर। अमरजीत जी, आपकी राय क्या है?
नमस्कार सर।
नमस्कार
मैं ये जानना चाहती हूँ, MeToo अभियान है, ये कौन सा अभियान है सर? मुझे अभी अभी टीवी चलाया है इसलिए मुझे पता नहीं है, मैं थोड़ी पढ़ी लिखी भी नहीं हूँ।
जी।
तो मैं ये जानना चाहती हूँ, जो मनचले लड़के हैं ना, जो लड़कियों को परेशान करते हैं, उनके मम्मी पापा को परेशान करते हैं फोन कर करके, क्या पुलिस उनकी सहायता करती है?
जी,
बिल्कुल भी नहीं करती। अगर कोई अभियान ऐसा है तो आप हमें बताइए ना। हम 5.5 साल से, मैंने आपसे पहले भी कहा था आपके चैनल से कि हम 5.5 साल से इतने परेशान है कि हमारा जीना ही मुश्किल हो रहा है।
जी। चलिए अमरजीत जी, आप ज़रूर फोन लाइन पर बने रहिए, ना बने रहिए आपकी इच्छा है, लेकिन फिर भी आप टीवी से लगातार संपर्क साधते रहिए। खुद हम ये बताएंगे MeToo अभियान क्या है। आपकी ज़रूर अलग समस्या है, कानून का आपको सहारा लेना चाहिए। हालांकि आपने आरोप लगाए हैं कि पुलिस आपकी मदद नहीं कर पा रही है, जींद में आप रहते हैं और जींद पुलिस को ये देखना चाहिए कि आखिरकार यहाँ पर जो जनता है, जो महिलाएं हैं, अपने आप को सुरक्षित महसूस नहीं करवा पा रही हैं। MeToo अभियान की अब अगर बात करें, MeToo अभियान एक ऐसा अभियान जो अमेरिका से चलकर आया भारत में अमरजीत जी, और इसके बाद क्या हुआ, यहाँ पर कई जो बड़े लोग हैं या बड़े दफ्तरों में काम करते हैं, वहाँ की महिलाओं ने इसे आधार बनाया। जो पुराने मामले थे, चाहे वो 2008 के थे चाहे 2010 के थे, उन मामलों को उन लड़कियों ने उठाया और जो सोशल मीडिया, जो Facebook आप इस्तेमाल करते हैं या आपके बच्चे इस्तेमाल करते होंगे, उस Facebook पर #MeToo डाला गया, उसके बाद अपनी जो आपबीती है वो लिखी गई, उनके साथ किस तरह का घटना हुई थी, उत्पीड़न हुआ था या छेड़छाड़ हुई थी, उसको लिखा गया। उसके बाद पूरे समाज के सामने वो बातें सामने आई, जो आरोपी था उसकी जो पहचान थी वो उजागर हुई। उसके बाद दबाव बना, या तो जो आरोपी था उसने अपनी गलती को माना तो माफ़ी तक मांगी गई उसके द्वारा, उसने कहा भी कि ऐसी उससे गलती हुई है, लेकिन दूसरी तरफ उसने अगर माफ़ी नहीं मांगी तो दबाव चौतरफा बना, तो कानून ने भी अपना खुद ब खुद एक काम किया है। तो ये MeToo अभियान था, लेकिन इसके बाद एक इसका नकारात्मक पहलू सामने आया। नोएडा के एक शख्स पर भी आरोप लगा था, उस पर शख्स पर आरोप लगा तो वो उसे सहन नहीं कर पाया। उसने ये कहा कि मैं बेकसूर भी साबित हो जाऊं, उसके बाद भी मेरी छवि खराब होगी, लेकिन अब उसने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली और अपनी पत्नी को बोला, अपनी पत्नी को सुसाइड नोट में कहा कि मैं ये सहन नहीं कर सकता, मैं आपसे प्यार करता हूं, लेकिन मेरी छवि बहुत खराब हुई है, मुझे बर्दाश्त नहीं हुआ, इसलिए आत्महत्या कर ली। तो ये MeToo अभियान था और ये घटना थी। हमारे साथ कमलेश है मुंबई से दर्शक फोन लाइन पर। कमलेश जी, आपकी राय क्या है?
हाँ सर नमस्कार।
नमस्कार
हाँ सर, मैं ये अभी टीवी देख रही हूँ, मैं मुंबई में रहती हूँ।
जी।
तो मुझे ये जो MeToo का जो आप ये अभियान चलाया है, मुझे ये मतलब कुछ मेरे को ज़्यादा अच्छा नहीं लगा, क्योंकि ये हमारे देश के लिए सही नहीं है।
जी।
क्योंकि जो महिलाएं मतलब आरोप लगाती हैं तो ज़्यादातर महिलाएं आपकी सहमति से सब कुछ होता है और बाद में उन पर आरोप लगाते हैं। ये 80% फेक होते हैं। और जो ये इसने सुसाइड किया है, ये लड़का 100% निर्दोष था और ये निर्दोष है, इसलिए ये सहन कर नहीं पाया।
हम्म
लेकिन इसने ये गलत किया, क्योंकि इसने इस केस को लड़ना था, ताकत से लड़ना था, इसको अपना साबित करना था।
हम्म हम्म जी।
तो इसको ऐसे मरना नहीं चाहिए था, क्योंकि मरने से कोई हमारा सोल्यूशन नहीं निकलता।
जी जी।
और जो ये MeToo है, ये हमारे देश के लिए सही नहीं है, ये सही लाइन नहीं है।
हम्म। कमलेश जी, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने अपनी राय रखी है खुलकर, और आपने कहा एक महिला होने के नाते आप मानती हैं कि MeToo अभियान खासकर जो हमारी संस्कृति है या हमारा देश है जिसका इतिहास ऐसा है, गौरवशाली है, उसके लिए कतई ठीक बात नहीं है। ये आपकी राय है। और बिल्कुल जो आत्महत्या का कदम होता है वो कायराना कदम माना जाता है। लड़ाई लड़नी चाहिए थी राजस्वरूप को अपनी, और बताना चाहिए था कि वो बेकसूर है, लेकिन खैर वो क्या वहाँ पर परिस्थितियाँ रही उनके साथ, क्या चीज़ें ऐसी थी जिन्हें वो सहन नहीं कर पाए, इतना बड़ा कदम उनके द्वारा उठा दिया गया। लेकिन ज़रूर इतना है कि इसको लेकर जो बदनामी हुई है उनकी, सवाल ये उठता है कि क्या वो साजिशन कोई ऐसा कदम उठाया गया है किसी के द्वारा जिससे उनको ये बड़ा कदम उठाना पड़ा? क्या उनको पछतावा नहीं होगा जिन्होंने गलत आरोप लगाए होंगे कथित तौर पर, जैसा कि खुद अपने सुसाइड नोट में राजस्वरूप लिखते हुए नजर आए, जो अब इस दुनिया में नहीं है। तो ये MeToo अभियान समझना भी बेहद ज़रूरी है कि आखिर है क्या ये। राहुल है लखीमपुर खीरी से। राहुल, आपकी राय क्या है?
राहुल, अपनी राय रखिए, मेरी आवाज़ आप तक पहुंच पा रही है? कार्यक्रम में जुड़ चुके हैं।
जी नमस्कार।
जी नमस्कार।
जी मैं कहना चाहता हूँ यही कि ये MeToo अभियान तो मतलब देखा जाए तो एक तरह से ठीक भी है, लेकिन इसमें गलत तरीके से जो लोग फंसाए जाएंगे उसका जो है मतलब अंदाजा नहीं है कि ये जिस तरीके से लड़का मतलब सुसाइड कर लिया, तो इस तरीके से इसमें जो है अब मान लो कोई भी है अगर उसमें किसी की छोटी मोटी बात भी हो गई तो उसने Facebook पे अपना MeToo पे उसने डाल के और उस लड़के को बदनाम करके तो वो क्या करेगा। मतलब ये इस तरीके से देखा जाए गलत भी है और इसको ऐसा हमारे लिए ठीक नहीं है ये यहाँ के लिए है। और जी जी।
चलिए धन्यवाद, आपने अपनी राय रखी और आपने कहा कि इसके कुछ सही पहलू हैं तो कुछ नेगेटिव फैक्टर्स भी हैं और इसको ही देखा जा रहा है। शुरुआत में ऐसा लगा भी था कि महिलाओं को एक बल मिला है, वो खुद अपनी सुरक्षा कर सकती हैं इस अभियान के ज़रिए भी, और ऐसा भी देखा गया, ऐसे भी आंकड़े सामने आए कि जो दफ्तर है वहाँ पर महिलाओं को जिस तरह से पहले देखा जाता था, लोगों का नज़रिया बदला, पुरुषों का नज़रिया बदला और महिलाओं से बहुत ही सहजता से वो बात करते थे। जो एक डबल मीनिंग बातें होती थी जो कही जाती है वो भी कई हद तक बंद हो चुकी हैं दफ्तरों में। इस तरह के आंकड़े सामने आए, लेकिन अब ये मामला सामने आया है, उसने दूसरे ही सवाल कई तरह के खड़े कर दिए हैं। ओम प्रकाश हैं रोहतक से दर्शक फोन लाइन पर। ओम प्रकाश जी, आपकी राय क्या है?
हमारी राय यही है जी, ये सब पहले मिली भगत होता है, बाद में दूसरी कहानी बन जाती है और कोई इसको सह पावे कोई नहीं सह पाता। केस लड़ता तो सही था, नहीं तो अपनी जिंदगी से हद हो गया।
बिल्कुल।
और आजकल पुलिस वाले भी ऐसे कर रहे हैं, ले देकर केस भी अच्छा बनावे।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपने भी वही बात कही कि अगर जिंदा रहकर इस मामले को देखते वो केस को लड़ते, अपनी जो छवि है ज़रूर उनकी धूमिल हुई, लेकिन फिर से उसको खड़ा कर सकते थे, फिर से एक अच्छी छवि बना सकते थे। ऐसा स्वरूप राज नहीं कर पाए। शायद बहुत ज़्यादा क्रिटिकल सिचुएशन उनके लिए होगी। और कई इंसान ऐसे होते हैं, कई लोग ऐसे होते हैं जो परिस्थितियों को नहीं समझ पाते और बहुत जल्दबाजी में कोई भी बड़ा फैसला ले लेते हैं, और यही गलती की है स्वरूप राज ने। इस कदम का कतई समर्थन नहीं किया जा सकता जो स्वरूप राज ने किया है, लेकिन ज़रूर इतना है कि उनकी मौत के बाद अब सवाल तो वो छोड़ गए हैं, वो सवाल तो यही है जो आपके टीवी स्क्रीन पर है, और ये सवाल पूछे भी जा रहे हैं उन लोगों के द्वारा भी जो शायद इस अभियान के जरिए ही आरोपी बनाए गए हो, जिन पर झूठे भी आरोप लगाए गए हों। क्योंकि सभी तरीके के मामले होते हैं, सभी तरीके के इंसान भी होते हैं। कतई हम यही नहीं कहना चाहते कि महिलाओं को लेकर हम सवाल उठा रहे हैं। महिलाओं को अपनी आवाज़ को बुलंद करना ज़रूरी है, करना भी चाहिए, चाहे वो MeToo अभियान के तहत हो, चाहे वो दूसरे तरीके से हो, चाहे सोशल मीडिया पर आप कोई भी पोस्ट डालकर अपनी बातों को सामने रखें, आपको पूरा हक है। लेकिन उनका क्या जो इस तरह के अभियानों का गलत इस्तेमाल करते हैं, गलत फ़ायदा उठाते हैं, गलत फ़ायदा उठाकर लाभ पाने की कोशिश में दूसरों को बदनाम करने के प्रयास करते हैं, उसमें कई बार सफल भी हो जाते हैं और कई बार जो है दूसरे इंसान को बहुत बड़ा नुकसान वो पहुंचा देते हैं। क्या इसकी पूरे तरीके से कानूनी जांच होती है? आखिरकार MeToo अभियान से पहले कानून का सहारा महिलाएं, लड़कियां क्यों नहीं ले पाती है? योगेश है करनाल से दर्शक फोन लाइन पर मौजूद हैं, नियमित दर्शक हैं। योगेश जी, आपकी राय क्या है आज इस मसले को लेकर?
नमस्कार कौशिक साहब जी।
नमस्कार
जी सर, ये जैसे हमारे सर इसमें इंडिया में MeToo चला था, जैसे पहले भारत में था, तो सर चला तो ये ठीक था कि भी इंसाफ मिले सबको, कि भी यहाँ जिनके साथ गलत हुआ है। लेकिन ऐसे हिम्मत हार के और मान लो ऐसे गलत कदम उठा लेना, उससे कौन सा हल हो जाएगा? कोई वो दाग थोड़ी मिट जाएगा, फिर उससे ज्यादा वो दाग और बढ़ेगा कि भाई उसकी गलती थी या उसने इसलिए काम कर दिया।
जी।
उस डर से भागो ना, उस चीज से लड़ो, ताकि दुनिया के आगे अपनी सच्चाई लेके आ सके, ताकि कि भी ये पता लगे कि भी मैं गलत नहीं था। जो ये आजकल फ्रॉड चल रहे हैं ना, उनके कारण जो कानून बने होते हैं उनका नाजायज फायदा उठाया जाता है। उन कानूनों को भी ठीक करना चाहिए, वो फिर वो सच्चाई पता लगती सर इसका। ये तो गलत करा है इस लड़के ने।
चलिए धन्यवाद, आपने भी इस कदम को गलत बताया जो आत्महत्या जैसा कदम उठाया गया, और वाकई में इसे सभी एक सुर में गलत बताएंगे भी, हम भी कतई इसके का समर्थन नहीं करते कि इस तरह के कदम उठाए जाए। बहुत बहुत धन्यवाद, आपने बातचीत की, Khabrain Abhi Tak से अपनी राय रखी है। सभी दर्शकों का धन्यवाद। DESH KI AWAAZ में आज MeToo अभियान के तहत जो सवाल पूछे गए हैं वो गंभीर सवाल है और जो इसका गलत इस्तेमाल करते हैं उन्हें बंद कर देना चाहिए, क्योंकि किसी की ज़िंदगी को इससे खतरा भी हो सकता है, जैसा कि नोएडा में एक मामला देखने को भी मिला। DESH KI AWAAZ में इतना ही, लेकिन खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। बने रहिए Khabrain Abhi Tak के साथ।